नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब ठीक होंगे। जैसे कि दोस्तों आप जानते हैं कि मेरे YouTube channel B S study hub में हम Hindi ग्रामर, हिंदी लिटरेचर और एच पी जी के के जो भी इम्पोर्टेंट विषय हैं उनके ऊपर चर्चा करते हैं, ठीक है। तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ हिंदी लिटरेचर का विषय जो हम कर रहे हैं, यूनिट टू कर रहे हैं हम, हिंदी साहित्य की गद्य विधाएँ, ठीक है। इससे लास्ट वीडियो में हमने शुरू की थी जिसमें हम टॉपिक वन कर रहे हैं उपन्यास, जिसका Lecture-1 उपन्यास का उद्भव एवं विकास और उसके विकास के चरण जो थे हमने Lecture-1 में कंप्लीट कर लिए हैं। आज हमारा लेक्चर उस और उसके बाद हमने Lecture-1 में जो है वो कौन सा किया था, आरंभिक हिंदी उपन्यास, प्रेमचंद पूर्व युगीन हिंदी उपन्यास, ये भी हमने कंप्लीट कर लिया था लेक्चर फर्स्ट में। आज हमारा Lecture-2 है जिसमें हम करेंगे प्रेमचंद युगीन हिंदी उपन्यास और प्रेमचंदोत्तर युगीन हिंदी उपन्यास, ठीक है। इसी के साथ ही आज की हमारी थ्योरी जो है वो कंप्लीट हो जाएगी पूरी। तो शुरू करते हैं हम आज की वीडियो प्रेमचंद युगीन उपन्यास से, ठीक है दोस्तों। ये सारी वीडियो जो है हैंड रिटन नोट्स से है, तो आप ये पूरा अंत तक जरूर देखें, जिससे ये है कि आपको उपन्यास की जो भी थ्योरीज है वो सारी आपको अच्छे से दिमाग में बैठ जाएगी। जो हमारा Lecture-3 होगा वो हमारे प्रीवियस एग्जाम में जितने भी क्वेश्चंस आए हैं सात से आठ सालों में, वो सारे मैं लिखकर वन लाइनर क्वेश्चंस के सारे नोट्स बनाकर हम Lecture-3 करेंगे, ठीक है। उसके बाद क्या है कि हमारा उपन्यास का जो टॉपिक है वो सारा का सारा कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो चलो शुरू करते हैं हम आज की वीडियो। प्रेमचंद युगीन उपन्यास, इसकी जो समय सीमा है वो कब से कब तक बताई गई है, प्रेमचंद युग की 1918 से 1936 तक, ठीक है। तो देखेंगे अब प्रेमचंद युगीन हिंदी उपन्यासकारों में प्रेमचंद 1880 से 1936 तक अपनी महान प्रतिभा के कारण युग प्रवर्तक के रूप में माने जाते हैं। युग प्रवर्तक मतलब उपन्यास का जो युग प्रवर्तक उन्होंने किया था। उनके उपन्यासों में पहली बार सामान्य जनता की समस्याओं का कल्पनात्मक अभिव्यक्ति की गई है। अपने महान उपन्यासों के कारण वे वास्तव में उपन्यास सम्राटों की उपाधि पाने वाले अधिकारी सिद्ध हुए हैं, ठीक है। अब देखो आ, किसी इंसान के ऊपर जब किसी विषय के विभाजन किया जाता है, जैसे प्रेमचंद जी के ऊपर उपन्यास के विकास चरणों का विभाजन किया गया, तो इसका सीधा सीधा मतलब यही निकलता है कि उन्होंने उपन्यास के क्षेत्र में काफ़ी ख्याति प्राप्त की थी, जिसकी वजह से उन्हीं के नाम पर हमारे उपन्यास के विकास के चरणों का विभाजन किया गया था। प्रेमचंद के उपन्यास राष्ट्रीय आंदोलन से जुड़े हुए हैं, ठीक है। प्रेमचंद के समकालीन उपन्यासों में जयशंकर प्रसाद, विशंभरनाथ, कौशिकाचार्य चतुरसेन शास्त्री और प्रताप नारायण श्रीवास्तव, पांडे बेचन शर्मा, वृंदावन लाल वर्मा, भगवती प्रसाद वाजपेयी, जीपी वास्तव आदि प्रमुख है, ठीक है। तो अब ये जो भी हमने इतने ये सारे नाम ले, इन सभी को एक एक करके हम करेंगे। प्रेमचंद के उपन्यास, ठीक है, तो देखेंगे प्रेमचंद ने हिंदी कथा साहित्य को मनोरंजन के स्तर से ऊपर उठाकर जीवन के साथ जोड़ने का कार्य किया है। किसने? प्रेमचंद के उपन्यासों ने। ग्रामीण जीवन का ऐसा यथार्थ चित्रण इस उपन्यास में हुआ है कि इसे सर्वत्र सराहना प्राप्त हुई है। अब प्रेमचंद जी के उपन्यास हम देख लेते हैं जो अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं। पहला है हमारा सेवा सदन 1918 में, प्रेम आश्रम, रंग भूमि, कायाकल्प, निर्मला, गबन, ठीक है, कर्म भूमि, गोदान। ठीक है, ये क्या है? प्रेमचंद जी के उपन्यास है जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बार बार एग्जाम में पूछे भी जाते हैं। और जयशंकर प्रसाद के ये तीन ही उपन्यास है, लेकिन ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कौन कौन से है? कंकाल है जो उन्नीस सौ उनतीस में, तितली उन्नीस सौ चौंतीस और तीसरा है हमारा ईरावती। ईरावती के बारे में थोड़ा सा लिखा है यहाँ पर मैंने। ईरावती अधूरा उपन्यास है। कंकाल में इन्होंने व्यक्ति को स्वतंत्रता का समर्थन किया है। ठीक है, व्यक्ति की स्वतंत्रता का समर्थन किया है। तितली में उन्होंने क्या किया है? प्रेम के आदर्श रूप की व्याख्या की है तथा ग्रामीण समस्याओं का चित्रण किया है। ये थोड़ा थोड़ा जैसे इसके बारे में लिखा है तो कई बार ऐसे पूछ लिया जाता है दोस्तों कि ईरावती का केंद्र बिंदु क्या रहा है, मूल विषय क्या था। ठीक है, तो आपको पता होना चाहिए कि ईरावती का विशेषता क्या है कि ये एक अधूरा उपन्यास है। कंकाल का क्या है? कंकाल में इन्होंने व्यक्ति की स्वतंत्रता का समर्थन किया है। नेक्स्ट है हमारा विशंभर नाथ कौशिक। ठीक है, विशंभर नाथ कौशिक। कौशिक के दो प्रसिद्ध उपन्यास है, भिखारिणी और माँ। ठीक है, भिखारिणी कौन कौन है? भिखारिणी और माँ। भिखारिणी उपन्यास में क्या है? भिखारिणी उपन्यास में उन्होंने अंतरजातीय विवाह को कथानक का आधार बनाया है। माँ उपन्यास में उन्होंने मध्यवर्गीय परिवारों का चित्रण करते हुए वैशालियों के वातावरण का भी चित्रण किया है। ठीक है, नेक्स्ट है हमारे आचार्य चतुरसेन शास्त्री। दोस्तों नोट्स ही इतने सरल शब्दों में है कि ज़्यादा समझाने की जरूरत नहीं पड़ रही है, बिल्कुल ये शॉर्ट में नोट्स है कि जिनको जो भी है वो अच्छे से आपने रीड करना है, स्किप कुछ भी नहीं करना है कि ऑलरेडी ही ये इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट ही लिखा गया है। ठीक है, तो देखेंगे प्रेमचंद युगीन उपन्यासकारों में यह एक प्रतिभाशाली उपन्यासकार थे। उन्होंने इतिहास, पुराण कथानक का चयन करने के साथ साथ से काल्पनिक पात्रों के द्वारा सामाजिक समस्याओं का उद्घाटन करने वाले उपन्यास भी लिखे हैं। किसने? आचार्य चतुरसेना शास्त्री जी ने। उनके उपन्यास पर नजर डालेंगे। वैशाली की नगर वधु, वयम रक्षा, सोमनाथ, आलमगिरी, सोना और खून, रक्त की प्यास, आत्मदाह, अमर अभिलाषा, मंदिर की नर्तकी, नर्मेंद्र और अपराजिता। ठीक है, क्या है और हम लास्ट में अपराजिता। नंबर फाइव है हमारा प्रताप नारायण श्रीवास्तव। ये क्या कहते हैं? इनके उपन्यास जो है वो आदर्शवाद परंपरा के उपन्यास कहे जाते हैं। विदा, विजय, विकास, विसर्जन, वेक्सी का मजार, ये सारे क्या है? इनके उपन्यास है, ठीक है। अंतिम उपन्यास में इन्होंने आखिरी मुगल बादशाह बादशाह बहादुर शाह द्वितीय के चरित्र को अठारह सौ सत्तावन के क्रांति का परिप्रेक्ष्य में उजागर करने का प्रयास किया है, ठीक है। नेक्स्ट है पांडे बेचन शर्मा उग्र जी। ये क्या कहते हैं? इनके उपन्यासों में सामाजिक बुराइयों का पर्दाफाश किया गया है और इनके उपन्यास है चंद हसीनों के खतूत, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, दिल्ली का दलाल, ठीक है, दिल्ली का दलाल, बुधुआ की बेटी, शराबी आगे है, शराबी के बाद आ गया सरकारी तुम्हारी आँखों, सरकार तुम्हारी आँखों में, जीजा जी, फाल्गुन के दिन। ये उपन्यास जो है सारे हमारे पांडे बेचन शर्मा उग्र जी के हैं। आगे आगे हमारे वृंदावन लाल वर्मा, ये सारे के सारे जो लेखक है वो कौन से काल के? प्रेमचंद युगीन काल के, जो उन्नीस सौ अठारह से उन्नीस सौ छत्तीस तक रहा है। वृंदावन लाल वर्मा जी हिंदी के सर्वश्रेष्ठ ऐतिहासिक उपन्यासकार माने जाते हैं। इनके प्रमुख उपन्यास है गढ़कुंडार, विराट की पद्मिनी, झांसी की रानी, मृगनयनी, टूटे कांट, माधवजीत सिंधिया। इसके अतिरिक्त उन्होंने कुछ सामाजिक उपन्यास भी लिखे हैं, संगम, लगन, प्रत्यागत और कुंडली चक्र। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा भगवती प्रसाद वाजपेयी। इन्होंने भी ऐतिहासिक उपन्यास लिखे हैं। ये हिंदी उपन्यास सम्मेलन में सभापति रहे हैं और इन्होंने फिल्म के लेखन में भी अपना भाग्य जमाया है। उपन्यास देखेंगे वृंदावन लाल वर्मा, इनके उपन्यास देखेंगे भगवती प्रसाद जी के, प्रेम पथ, मीठी चुटकी, अनाथ पत्नी, ठीक है, त्यागमयी, दो बहनें, मनुष्य और देवता। इन्होंने कुल तैंतीस उपन्यास लिखे, जिनमें से ये छह प्रमुख उपन्यास है जो बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। इनके अतिरिक्त प्रसिद्ध कवि सूर्यकांत त्रिपाठी निराला ने कुछ उपन्यास लिखे, जिनमें प्रमुख है अप्सरा का बहुत इंपॉर्टेंट है ये, प्रभापति, निरुपमा, कुलीभाट। इन सभी उपन्यासकारों ने एक और तो सामाजिक समस्याओं को अपने उपन्यासों का विषय बनाया है, तो दूसरी ओर जो है वो ऐतिहासिक कथानक पर नवीन दृष्टि से विचार करते हुए मनोरंजक और सुरुचिपूर्ण उपन्यासों की भी रचना की है। ठीक है दोस्तों, तो ये था हमारा प्रेमचंद युगीन हिंदी उपन्यास जो 1918 से 1936 तक माना जाता है। लास्ट है हमारा प्रेमचंदोत्तर हिंदी उपन्यास। प्रेमचंद के उपरांत हिंदी उपन्यास किसी एक निश्चित दिशा की ओर अग्रसर नहीं हुआ, अपितु उसकी विभिन्न धाराएँ अनेक दिशाओं की ओर प्रभावित हुई। विषय की दृष्टि से हम अगर प्रेमचंद प्रेमचंदोत्तर उपयोग उपन्यासों का वर्गीकरण करें तो निम्न वर्ग बनाए जाते हैं, ठीक है। इसके बाद क्या है, इनको फिर हाँ कितने भागों, पाँच भागों में बांटा गया है। किससे? प्रेमचंदोत्तर युगीन हिंदी उपन्यास को आगे पाँच भागों में बांटा गया है। मनोविश्लेषणवादी उपन्यास, साम्यवादी या प्रगतिवादी उपन्यास, ऐतिहासिक उपन्यास, आंचलिक उपन्यास और प्रयोगवादी उपन्यास। यदि कालक्रम को दृष्टिगत रखकर वर्गीकरण करें तो निम्न वर्गीकरण है, ठीक है। तो निम्न वर्गीकरण कौन कौन सा आ जाएगा हमारा, देखेंगे। 1936 से 1950 तक के उपन्यास, 1950 से 1960 तक के उपन्यास, 1960 के उपरांत के उपन्यास, ठीक है। तो फर्स्ट है हमारा मनोविश्लेषणवादी उपन्यास। मनोविश्लेषणवादी उपन्यासकारों में कौन कौन से हैं? अब देखो दोस्तों, जब एग्जाम में प्रश्न पूछा जाता है तो प्रश्न किस तरह से पूछा जाता है? प्रश्न पूछा जाता है कि जैनेन्द्र मनोविश्लेषण निम्नलिखित में से कौन मनोविश्लेषणवादी लेख उपन्यासकार रहे हैं? तो आपको चार ऑप्शन दे दिए जाएंगे, जिनमें से एक जैनेन्द्र जी भी होंगे। तो जैनेन्द्र अगर आपने पढ़ा होगा तो आप टिक कर सकते हैं इजिली, ठीक है। मनोविश्लेषणवादी में जैनेन्द्र, ईराचंद्र जोशी तथा अज्ञेय का उल्लेखनीय स्थान व योगदान है, ठीक है। जैनेन्द्र उपन्यास परख, सुनीता, त्यागपत्र, कल्याणी, सुखदा, विवर्त और भयभीत, ठीक है। ये सारे के सारे जो है ये जैनेन्द्र जी के उपन्यास हैं। इन उपन्यासों में विभिन्न पात्रों की मानकीय उलझनों और शंकाओं का निरूपण कथा के माध्यम से किया गया है। त्यागपत्र में मृणाल की आत्मपीड़न की गाथा का मनोविज्ञान चित्रण हुआ है। साथ ही इसमें अनमेल विवाह के दुष्परिणामों का भी चित्रण किया गया है। सुनीता में फ्रायड के सिद्धांतों के आलोक में हरि प्रसन्न के व्यवहार का चित्रण है। कल्याणी एक अतिरिक्त और आधुनिक नारी की कथा है। सुखदा एक कुंठाग्रस्त नारी की कहानी है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा ईला चंद्र जोशी, जो भी मनोविश्लेषण में ही आते हैं। इस परंपरा के दूसरे उपन्यासकार है। इन्होंने लगभग एक दर्जन उच्च कोटि के उपन्यासों की रचना की है। कौन कौन से इनके प्रमुख देखेंगे? संन्यासी, पर्दे की कहानी, प्रेत और छाया, निर्वासित, जिप्सी, जहाज का पंछी, जो इनमें से सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हमारा जहाज का पंछी, जो बार बार पूछा जाता है एग्जाम में, ठीक है। ईला चंद्र जोशी जी का है ये। इन उपन्यासों में ईला चंद्र जोशी ने मानव मन की कुंठाओं और ग्रंथियों का सुंदर चित्रण किया है। यद्यपि उनके अधिकांश उपन्यासों की मूल विषय वस्तु प्रेम और रोमांस रही है, उसका विवेचन मनोविज्ञान के आलोक में किया गया है। आगे है हमारा साम्यवादी या प्रगतिवादी उपन्यास। हिंदी के साम्यवादी उपन्यास वह है जिनमें मार्क्सवादी विचारधारा का आधार ग्रहण करके हिंदी कथानक का ताना बुना गया है।
ठीक है, इसमें यशपाल, राहुल, संस्कृतायन, रांग, रांगी राघव, भैरव, ठीक है, प्रसाद गुप्त, अमृत राय इस कोटि के उपन्यासकार है। यशपाल का उपन्यास देखेंगे क्या क्या है, पार्टी कामरेड, दादा कामरेड, देशद्रोही मनुष्य के रूप में अमिता, दिव्या, झूठा सच। झूठा सच देश विभाजन की त्रासदी पर आधारित है। झूठा सच जो है वो देश की विभाजन की त्रासदी पर आधारित है। ऐसा उपन्यास है जिसमें तत्कालिक सामाजिक राजनीतिक परिस्थितियों का सफलतापूर्वक चित्रण किया गया है। इसके अतिरिक्त गुप्त ने सती में के चोरा आदि उपन्यासों में मार्क्सवादी का चित्रण भी किया है। आगे है रांगी राघव जी। इन्होंने जीवन की जटिल जटिलताओं होती, जटिल होती जा, जीवन की जटिल होती जा रही संरचना में खोए हुए मनुष्य की पुनः अर्चना का प्रयत्न किया है। उनकी रचनाएँ समाज के बदलने का दावा नहीं करती, लेकिन उनमें बदलाव लाने की आकांक्षा जो है वो ज़रूर रखती है। विषात मठ, राह ना रुकी, वारी वारी वरना खोल दो, देवकी का बेटा, रत्ना की बात, भारत का सपूत, यशोधरा जीत गई, कब तक पुकारूं, सबसे इंपॉर्टेंट है हमारा कब तक पुकारूं, पक्षी और आकाश, आखिरी आवाज, बंदूक और बीन। नेक्स्ट है हमारा राहुल संस्कृतायन। राहुल संस्कृतायन का उपन्यास जो है, राहुल संस्कृतायन का उपन्यास, इसमें महापंडित की उपाधि दी दी जाती है। यह हिंदी के एक प्रमुख साहित्यकार थे और बहुभाषी भी थे। हिंदी साहित्य में इन्हें युगांतरकारी माना जाता है, जिसके लिए इन्होंने तिब्बत से श्रीलंका तक भ्रमण किया था। ठीक है, उपन्यास कौन से इनके बाईसवीं सदी जीने के लिए सिंह सेनापति, भागो नहीं दुनिया को बदलो, राजस्थान निवास, विस्मृत यात्री, दिवोदास। आगे है हमारा ऐतिहासिक उपन्यास। इन उपन्यासकारों में वृंदावन लाल वर्मा का नाम उल्लेखनीय है। ठीक है, ऐतिहासिक उपन्यास में सबसे ज्यादा किसका है? वृंदावन लाल वर्मा का। इसके अतिरिक्त आचार्य चतुरसेन शास्त्री और हजारी प्रसाद द्विवेदी का नाम इस वर्ग में लिया जा सकता है। हजारी प्रसाद द्विवेदी में बाण भट्ट की आत्मकथा, पारू चंद्रलेख, पुनर्भवा, नामदास का पोथा इत्यादि इतिहास और कल्पना का सुंदर समन्वय करते हुए रोचक उपन्यासों की रचना की है। इन उपन्यासों में ऐतिहासिक व संस्कृत सांस्कृतिक वातावरण की सुंदर प्रस्तुति की है। आंचलिक उपन्यास जो बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं, ये देखेंगे, इनमें वह उपन्यास है जिनमें किसी विशेष आंचल का चित्रण किया गया है, कथानक द्वारा किया जाता है, इस वर्ग में आ जाते हैं। हिंदी के आंचलिक उपन्यासकारों में सर्वप्रमुख है फणीश्वर नाथ रेणु। मैला आंचल मोस्ट इंपॉर्टेंट, प्रति प्रतिकथा नामक उपन्यासों में बिहार के ग्रामीण आंचल के रहन सहन, रीति रिवाज और राजनीतिक आस्थाओं आदि का विशद चित्रण किया है। रेणु के अतिरिक्त अन्य आंचलिक उपन्यासकार है नागार्जुन जी है, ठीक है।
रतिनाथ की चाची, बलचनामा, ठीक है, वासा बट, बटेश्वर नाथ, ठीक है। आगे है हमारा दुख मोचन। क्या है दुख मोचन? वरुण के बेटे। इसके अतिरिक्त उदय शंकर भट्ट का आंचलिक उपन्यास कार है, उपन्यास है सागर लहरें और मनुष्य, रांगी राघव का आंचलिक उपन्यास कब तक पुकारूं। आगे है ग्रामीण प्रवेश को आधार बनाकर भी कुछ उपन्यास लिखे गए थे, ठीक है। यहाँ तक तो ये हमारे जो प्रेमचंदोत्तर युगीन के थे, पांच भागों में बांटा गया था, वो हमने कंप्लीट कर लिए। आगे अन्य कुछ उपन्यास हैं जिनको भी हम पढ़ लेते हैं, उनसे भी कई बार एग्जाम में पूछा जा सकता है, ठीक है। तो ग्रामीण प्रवेश को आधार बनाकर कुछ उपन्यास लिखे गए हैं, जैसे राही मासूम राजा द्वारा लिखित आधा गांव, शिव प्रसाद द्वारा अलग अलग बेतरणी, ठीक है, राजेंद्र अवस्थी जंगल के फूल, विवेक राय बबूल, रामदरिश पानी के प्राचीर, आगे हिमांशु श्रीवास्तव रथ के पहिए, ठीक है। ये सिक्स छः जो थे ये ऐसे वो हमारे उपन्यासकार थे जिन्होंने ग्रामीण के वातावरण को आधार बनाकर कुछ उपन्यास लिखे थे, ठीक है। अब लास्ट में थोड़ा सा कंक्लूजन हम देख लेते हैं अपने उपन्यासों के बारे में। इन सभी उपन्यासों में आधुनिकीकरण के कारण बदलने ग्रामीण समाज का चित्रण किया गया है। इस संदर्भ में उन उपन्यासों को भी लिया जा सकता है जिनमें व्यंग्यात्मक लहजे में भारतीय समाज के समग्र रूप को चित्रित करने का प्रयास किया गया है। इस दृष्टि से श्री लाल शुक्ल कृत राग दरबारी उल्लेखनीय कृत है, जिसमें स्वतंत्र भारत के ग्रामीण जीवन की मूल्यहीनता को परत दर परत उखाड़ने की कोशिश की गई है। इस उपन्यास की कथा भूमि है बड़े नगर से कुछ दूर बसा हुआ गांव, आगे है शिवपालगंज, जहां की जिंदगी प्रगति और विकास के तमाम नारों के बावजूद निहित स्वार्थों एवं अवांछनीय तत्वों के सामने घिसट रही है, ठीक है। यहाँ पर कहने का तात्पर्य ये दोस्तों कि ये जो कुछ लेखक थे जिन्होंने ग्रामीण प्रवेश के बारे में लिखा है, तो इन्होंने देखा है कि शहरी जैसे नेता है या शहरी लोग जो है वो अपने में ही मगन है, लेकिन ग्राम में कुछ ऐसे ऐसे गांव भी है, ठीक है, ग्रामीण जो ऐसे ऐसे जीवन भी व्यतीत कर रहे हैं जिनकी जो कुछ एक लोगों की महत्वाकांक्षाओं के नीचे ही उनकी इच्छाएं दबकर रह गई है, ठीक है। इस उपन्यास की कथा भूमि है बड़े नगर में कुछ दूर बसा हुआ गांव शिव शिवपालगंज है, जहां की जिंदगी प्रगति और विकास के तमाम नारों के बावजूद निहित स्वार्थों एवं अवांछनीय तत्वों के सामने घिसट रही है, ठीक है। आगे है हमारा आधुनिक हिंदी उपन्यासों की नवीनतमता को प्रयोगवादी उपन्यास या अधिकता उपन्यास कहा जा सकता है। उपन्यासकारों की दृष्टि इससे।
भी की गई है कि उन्होंने अनेक उपन्यासों में इन्हें अभिव्यक्ति प्रदान की है, जैसे मोहन राकेश के उपन्यास, ठीक है, इनका सबसे इंपॉर्टेंट है कि अंधेरे में बंद कमरे, ना आने वाला कल। आगे है राजेंद्र यादव, इनके द्वारा लिखित उखड़े हुए लोग उपन्यास में उपन्यासकार ने टूटते हुए मानव का चित्रण किया है, ठीक है। याज, आगे है हमारे याजेंद्र यादव मनु भंडारी के सम्मिलित उपन्यास एक इंच मुस्कान खंडित व्यक्तित्व वाले आधुनिक व्यक्तियों की प्रेम ट्रेजेडी पर आधारित है। एक इंच मुस्कान क्या है? इस उपन्यास में नायक अमर और नायिका अमला आत्मनिर्वासन से ग्रस्त है और प्रेम आत्म निर्वासन से ग्रस्त है और प्रेम ने छलावे में पकड़कर निषेधात्मक मूल्यों तक जा पहुँचती है। निषेधात्मक मतलब जैसे नेगेटिविटी में, नेगेटिव में जैसे गलत गलत थॉट आते हैं, ठीक है। मनु भंडारी ने आपका बंटी जो मोस्ट इंपॉर्टेंट बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है, मनु भंडारी ने आपका बंटी उपन्यास में तलाकशुदा दंपत्ति के बच्चे, बच्चों पर पड़ने वाले दुष्प्रभावों का निरूपण किया है। नरेश मेहता, इनके उपन्यास यह पंथ पंथु था, इसमें अकेलेपन और अज, अजनबी का बोध करवाया था। निर्मल वर्मा, इनके उपन्यासों में वह दिन 1964, लाल टीन की छत और एक चिथड़ा सुख में भी आधुनिक बोध मुखरित हुआ है, ठीक है। उषा प्रियंवदा के उपन्यास इनके हैं हमारे रुकोगी नहीं राधिका, पचपन खंबे लाल दीवारें, इनमें भी आधुनिकता बोध का गहरा रूप उभरा हुआ है, ठीक है। आगे है हमारा भीष्म साहनी, तमस इस उपन्यास में विभाजन की मानसिकता एवं उससे लाभ उठाने वाले लोगों को बेनकाब किया है। मनोहर श्याम जोशी, इसमें है कुरु कुरु स्वाह में युवा पीढ़ी की दिशाहीनता को अभिव्यक्ति दी गई है, ठीक है। इसके अतिरिक्त धर्मवीर भारती का सूरज का सातवां घोड़ा और गिरिधर गोपाल का चांदनी के खंडहर नवीन शिल्प की दृष्टि से उल्लेखनीय उपन्यास है। आगे है सामाजिक चेतना की सशक्त अभिव्यक्ति शिव प्रसाद सिंह के उपन्यास गली आगे मुड़ती है। लास्ट है हमारा नेहरू निजा प्रवेश के उपन्यास उसका घर और गिरीश अस्थाना के उपन्यास है धूप छाई रंग में भी सामाजिक चेतना की अभिव्यक्ति हुई है, ठीक है दोस्तों। तो ये थे दोस्तों मेरे द्वारा बनाए गए हैंड रिटन नोट्स, जिसमें हमने क्या क्लियर किया आज, हमने किया प्रेमचंद युगीन हिंदी उपन्यास और प्रेमचंदोत्तर युगीन हिंदी उपन्यास, ठीक है दोस्तों। इसके बाद हम करेंगे वन लाइनर क्वेश्चन करेंगे जो कम से कम 500 होंगे और वो सारे के सारे वन लाइनर क्वेश्चन जो ऐसे ही होंगे जो पीछे प्रतियोगी परीक्षाओं में बार बार पूछे गए हैं, ठीक है। तो वो वीडियो देखना ना भूलें। इसके बाद जो है हमारी वो ही Lecture-3 जो है वो 500 वन लाइनर क्वेश्चन ही आपको मिलेंगे, ठीक है दोस्तों। तो बहुत जल्दी मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, टेक केयर।